फ्रेंड्स, क्या आप लोगों को पता है कि जब हम टेंशन में या तो स्ट्रेस में रहते हैं तब हमारा मुंह सूख जाता है, लेकिन ये बहुत टेम्पररी कंडीशन रहती है। लेकिन आज के वीडियो में हम बात करेंगे Dry Mouth यानी कि मुंह सूखने की बीमारी के बारे में। ये एक मेडिकल कंडीशन होती है जिनको ये परमानेंट प्रॉब्लम रहता है। तो आज के वीडियो में मैं बात करूंगा कि Dry Mouth यानी कि मुंह सूखने की बीमारी के क्या कारण होते हैं, उसके क्या लक्षण होते हैं यानी कि क्या clinical symptoms होते हैं, और अगर किसी को ये लक्षण पाए जाते हैं तो उसका हम ट्रीटमेंट क्या कर सकते हैं। मैं Dr. Mitul Sojitra, अगर आप चैनल में नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हेल्थ और हैप्पीनेस से जुड़ी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलो करते हैं शुरुआत। हमारे मुंह में जो लार यानी कि सलाइवा रहता है उसकी मदद से हमारा पूरा मुंह है वो गीला रहता है। तो उसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है मुंह को गीला रखने में यानी कि वेट रखने में। उसके साथ साथ हम जो भी खाना खाते हैं तो फूड को निगलने में और इवन फूड को डाइजेस्ट करने में सलाइवा का एक लार का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है। उसमें जो एंजाइम्स होते हैं वो डाइजेशन में हमको हेल्प करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, जिनको ये लार का प्रमाण या तो सलाइवा बहुत ही कम मात्रा में मुंह में होता है उसको हम Dry Mouth यानी कि मुंह सूखने की कंडीशन बोलते हैं। तो उसके काफी अलग-अलग रीजंस होते हैं, तो जल्दी से देखते हैं कि उसके क्या-क्या कारण होते हैं। तो coming to the next slide, first reason है लॉस ऑफ फ्लूइड्स यानी कि वॉमिटिंग की वजह से या तो ज्यादा डायरिया की वजह से किसी को अगर पूरे बॉडी के अंदर फ्लूइड है वो कम हो गया है तो उससे भी, अ, जो मुंह सूखने की समस्या हो सकती है। दूसरा रीजन है हमारे जो मुंह में जो लार आती है, जो सलाइवा होता है, वो आसपास के ये सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं उसके अंदर से लार सिक्रेट होती है। तो अगर किसी को सलाइवरी ग्लैंड में कोई डैमेज है, उसका जो, जो सलाइवा निकलता है उसमें डक्ट में अगर स्टोन है तो मुंह सूखने की समस्या हो सकती है। Coming to the third reason, third reason है स्मोकिंग या तो किसी को अगर टोबैको की हैबिट है तो उस केस में टोबैको या तो स्मोकिंग जो करते हैं लोग उसमें भी ये मुंह सूखने की समस्या एक इम्पोर्टेंट कारण होता है और मुंह सूखने की समस्या पाई जाती है। Coming to the fourth reason, वो है सिस्टमिक डिजीज यानी कि किसी को ब्लड प्रेशर या तो डायबिटीज या तो खून की कमी जैसे कि एनीमिया, ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो उस चक्कर में वो लोग जो मेडिसिन कंज्यूम करते हैं डायबिटीज या तो हाइपरटेंशन के लिए, तो वो जो लंबे समय तक हम मेडिसिन लेते हैं उससे भी Dry Mouth या तो मुंह सूखने की समस्या हो सकती है। उसका फिफ्थ रीजन ये है कि अगर किसी को हेड एंड नेक इंजरी यानी कि सिर या तो नेक की कोई इंजरी हुई है तो अगर नस कट गई है तो भी Dry Mouth की समस्या रह सकती है। या सो किसी को जो सलाइवरी ग्लैंड की प्रॉब्लम है तो उस केस में अगर सलाइवरी ग्लैंड को ही निकालना पड़ा है तो Dry Mouth की समस्या रह सकती है। तो ये थे कारण जिससे मुंह सूखने की समस्या हो सकती है। अब जानते हैं कि उसके क्या-क्या clinical symptoms यानी कि लक्षण होते हैं। Dry Mouth के अगर लक्षण की बात करें तो जिसको भी Dry Mouth है उसको प्यास बहुत ज्यादा लगती है, या तो पूरा मुंह और जीभ का भाग है वो सूखने की समस्या के कारण पूरा ड्राई लगता है। उसके साथ साथ कुछ भी बोलने में, चबाने में या तो खुराक को निगलने में डिस्कम्फर्ट होता है।
मुंह में छाले पड़ने की समस्या वो बढ़ जाती है। पूरा जीभ का जो पोर्शन टंग है वो या तो रेड या तो रेडिश वाइट का दिखता है। उसके साथ साथ अगर डेंटल प्रॉब्लम्स की बात करें तो सलाइवा का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है क्लिनसिंग में। तो अगर मसूड़ों के अंदर से जो भी थोड़ा बहुत प्लाक जमा है वो अच्छे से क्लीन नहीं होता है तो उसमें आगे जाके जिंजाइवाइटिस और पेरियोडोंटाइटिस यानी कि पायरिया की समस्या हो सकती है। उसके साथ साथ अगर खुराक है वहाँ पे फंसा रहता है और अच्छे से क्लीन नहीं होता है तो दांतों में सड़न की भी समस्या आगे जाके हो सकती है। और जनरलाइज्ड बर्निंग सेंसेशन यानी कि मुंह के अंदर जलन की एक फीलिंग आती है। उसके साथ साथ अगर कोई पेशेंट डेंचर वियरर यानी कि बत्तीसी पहनता है तो उसको इरिटेशन और जो बोलने में और चबाने में डिस्कम्फर्ट महसूस होता है। तो ये लक्षण होते हैं जब किसी को Dry Mouth की प्रॉब्लम होती है। अगर ये जो लक्षण मैंने बताए वो अगर किसी को महसूस हो रहा है तो उनको Dry Mouth की प्रॉब्लम है। तो बात करते हैं कि अगर ये लक्षण पाए जाते हैं तो हम उसके लिए क्या ट्रीटमेंट करते हैं। Coming to the next slide, सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि Dry Mouth क्यों हो रहा है, तो उसका रीज़न हम आइडेंटिफाई करते हैं। अगर किसी को स्मोकिंग या तो टोबैको की हैबिट की वजह से Dry Mouth है तो वो पेशेंट्स का हम काउंसलिंग करके सबसे पहले स्मोकिंग या तो टोबैको की हैबिट छोड़ने के लिए सलाह देते हैं। शुरू शुरू में अगर हैबिट क्विट करने में परेशानी आ रही है तो शुरू शुरू में ये लोग निकोटेक्स करके च्युइंगम आते हैं, वो च्यू कर सकते हैं और धीरे धीरे करके अगर हैबिट छूट जाएगी तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। या तो किसी को सिस्टमिक डिजीज है यानी कि हाई बीपी की प्रॉब्लम है या तो डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है या तो अनीमिया की प्रॉब्लम है और उसकी वजह से मेडिसिन चालू है, तो अपने फिजिशियन को कंसल्ट करके वो मेडिसिन चेंज करवा सकते हैं। तो ये मेडिसिन के कारण जो Dry Mouth होता है वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो सकती है। आप दूसरा ये चीज़ भी ट्राई कर सकते हैं कि ज़्यादा मात्रा में पानी का सेवन करें, यानी कि every day three to four litres हमको वाटर लेना चाहिए, तो उसके बहुत सारे फायदे तो है ही है और Dry Mouth में भी हमको कंफर्टेबल फील होता है। अगर किसी को फिर भी परेशानी होती है तो उसके आर्टिफिशियल सब्सटीट्यूट्स आते हैं जिसको हम सलाइवरी सब्सटीट्यूट्स के नाम से जानते हैं। तो ये आईसीपीए की एक बहुत अच्छी प्रोडक्ट है वेट माउथ करके। ये प्रोडक्ट आप अगर यूज़ करते हैं तो उसकी वजह से भी मुंह में जो आपको परेशानी होती है उसमें काफ़ी आराम मिलता है। इसको यूज़ कैसे करना होता है वो एक मैं जल्दी से बता देता हूँ। हाफ कैप या तो पूरा फुल कैप जितना आप ये लिक्विड ले सकते हो और उसकी मदद से मुंह के अंदर 30 से 40 सेकंड तक आपको मुंह में घुमाना है या तो ओरल स्विशिंग करना है ऐसे करके, और बाद में आप उसको थूक सकते हो। तो ये जो सॉल्यूशन है वो सलाइवरी सब्सटीट्यूट के तौर पे काम करता है और आपकी काफ़ी सारी जो Dry Mouth की डिस्कम्फर्ट है वो कम कर सकता है। अगर फिर भी किसी को Dry Mouth का सोल्यूशन नहीं मिल रहा है या तो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो आप अपने एक्सपीरियंस डेंटिस्ट या तो ओरल सर्जन को कंसल्ट कर सकते हैं और आपको जो परमानेंट सॉल्यूशन है वो पाने के लिए आपके डॉक्टर आपको हेल्प कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हमने समझा कि Dry Mouth की एग्जैक्टली कंडीशन क्या होती है, उसके क्या-क्या कारण होते हैं Dry Mouth होने के, उसके क्या लक्षण होते हैं और उसका क्लिनिकल ट्रीटमेंट क्या है। हमारे नेक्स्ट वीडियो में जो इसका पार्ट टू होने वाला है उसमें हम ये जानेंगे कि Dry Mouth की अगर समस्या किसी को है तो उसके क्या घर बैठे आप घरेलू उपचार कर सकते हैं कि जिसकी मदद से आपको उसमें राहत मिले। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।